असलाम आलेकम एव्रीवन आज हम अपने किचन में बनाने जा रहे हैं गोबी अलो की सबसी वैसे तो आपने गोबी अलो की बहुत सारी जयरेसिपी द्रया करी होगी मगर एक बार इस रेसिपी को ज़ूर द्रयselves करें बहुत एजी सी सिंपल सी रेसिपी हैं बहुती मज़ेदार आलो गोबी की सबजी बन के तयार हो जाती है, बहुती कम मसालों के साथ, तो चलें आज की इस रेसिपी को शुरू करते हैं, गोबी आलो की सबजी बनाने के लिए आपे मैंने लीगती 200 गोबी और इसको इस तरीके से मोटे-मोटे फूलों में कट कर लेन हैं और यहां पर गोबी को जब तक फ्राइ करेंगे जब तक इस ब्राउन सा कलर नहीं आ जाएगा और गोबी 70% गल ली जाएगी, यहां पर हम इसे 70% गला लेना है, अच्छे से उस सिर्कल चलाते हुए फ्राइ कर लें ताकि गोबी हमारे नीचे से जलना जाए, तो यहां यहां पर हम इसमें आड कर देंगे आलू को, यहां पर मैंने दो दर्मियानी साइस के आलू लिये थे और उसे तरीकी से लंबे टुकड़ो में कट कर लिया था, इसे भी हमें जोए शैलो फ्राइ करना है, जब तक आलू की ओपर हलका सा ब्राउन कलर नहीं आ जाएगा और अब यहां पर आलू जोए पर्फेक्ली फ्राइ हो चुके हैं और इन्हें बाहर निकाल लेंगे और एक कड़ाई में आड करेंगे थोड़ा सा ओयल और इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून जीरा और जीरे को 20-30 से के लिए सौटे कर लेंगे अब हम इसमें शामल करेंगे एक प्याज ये एक दर्मियानी साइज के प्यास तर जिसे बारी काट लिया था और प्यास को हलका सा सौफ्ट होने तक हम पगा लेंगे जैसी प्यास हलकसा सॉफ्ट हो जाएगा उसमें आड़ कर देंगी तीन बारी कटी हुई हरी मिर्चे साथी इसमें आड़ कर देंगी एक एच अद्रक का टुकड़ा बारी कटा हुआ अद्रक का टेस्ट गोभी आलो में बहुत अच्छा आता है इसलिए जादा बॉन्टिटी में इसमें आड़ करें और यहां पर हरी मेर्चे की पॉन्टिटी आपको अपनी टेस्ट के अकवाणी कम यह जादा कर सकते हैं इसके बाद हम इस सारी चीज़ों को अच्छे से फ्राइ कर लेना है जब तक प्यास लाइप ब्राउन में हो जाएगी तो यहां पर मुस्तिक चलाते रहें और ग्यास की फ्लेट को बिलिब टु हाई पर रखिए तो यहां आप आप देख सकते हैं जो प्यास के ब्राउन हो इसमें अपकर देगे ताकि टेमाटर हमारे जल्दी से गल जाए और इसे पका लेंगे जब तक यह सौफ नहीं हो जाएंगे और जैसी टेमाटर सौफ हो जाएंगे अब इसमें मसाले आड़ करेंगे 1.5 टीज़पून सौल्ट, 1.5 टीज़पून लालमेट चुका पाउड 1 टीज़पून धनिया पाउडर और 1 टीज़पून भुनावा कुटा वजीरा इस सारे मसाले इसमें आड़ कर देंगे अब इसमें जाएगा एक बहुत इंपॉर्टन मसाला चाट मसाला इससे वो भी आलमें बहुता चट्रेस चाता है यह 1.5 टीज़पून इसमें आड़ और यहां पर नमक की कौटिटी को ध्यान में रखिएगा विचाट मसाले में भी नमक होता है और अब थोड़ा से पानी डालके इस सारे मसालों को भूल लेंगे अच्छी तरीके से जब तक इसमें से ओल से प्रेट भी हो जाएगा और यहां पर मैं एक मसाला इसमें डालना आपर मसाला पुन गे अच्छी से वुन गली है अब इसमें अड्क कर देंगे गबी आलू जो हमने प्राय करके रखे थे और गोबी आलो ग्रेवी के साथ अच्छी तरीकिसे मेक्स कर लेंगी यहां पर हमने गोबी आलो जब शेलो फ्राई की आ था तो 70% गलाल है था अब आलू पइला है बहुत जाना आड़ और अम पर और हमकर रहेखे भी को यहां भी प्तुक्त पानी पेएज़ाएबा और हमें अगालेगी जाता है, फोलो हड़ा है, भी समा沫 क्या अक्तुक्त सुपी exactamente किए remarkable look पानी के लिए जरूरत पड़ेगी, सबजियों में बहुत ज़दा पानी नहीं डाला जाता है, वंदो उसका टेस्स खराब हो जाता है, और अब इसके बाद हम इसे कवर कर देंगे, और कवर करके हम 15-20 मिनिट के लिए पका लेंगे, जब तक वो भी अच्छी तरीके से सॉक् यहां पर मेरी गोबी ज़ए बहुत अच्छी से गल गई ती, अगर आपको ऐसा लगेगी यहां पर आपकी गोबी आलू सही से गले नहीं है, थोड़ी से उसमें कसर रह गई है, तो थोड़ा सा पानी आड़ करके दुबारा से 5-10 मिनिट के लिए और रख दें तो गोबी इसे अच्छी से मिक्स कर लेंगी, और यहां पर बहुत हलकी हातों से आराम से मिलाएं, वन्हां गोबी ज़ए तूट जाएगी, बहुत जोर से चमच ना चला है, और बस गोबी आलू बनके रेडी हो गए हैं, अब हम इसे सर्फ कर लेते हैं, गोबी आलू की सबजी को एक बार इसे जरूर ट्राइ करिएगा, और मुझे बताएगा कि आपके वो भी आलू की सबसी कैसी मनी, मैं फिर मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए, अल्लाहाफ़ज,